Hello students, I welcome to all of you in my YouTube channel R K English Classes. बच्चों, आप सभी का R K English Classes में स्वागत है। आज के इस वीडियो में बच्चों Class-10th जो First Flight वाली बुक है NCERT पैटर्न पर आधारित, उसी बुक से बच्चों हम पोएम नंबर 2 का अध्ययन करेंगे जिसका नाम है Fire and Ice. And this poem has been composed by Robert Frost. So my dear students, this poem is a symbolic poem. Here fire means desire और passion, and dear student ice means hatreds, jealousy, dislike, disdain. और बच्चों, इस कविता में कवि ने बताना चाहा है कि यदि संसार का अंत होना है तो इन दोनों चीज़ों से, फायर और आइस, अर्थात पैशन, इच्छा और नफरत से इस संसार का खात्मा किया जा सकता है। सो गाइज, फायर हो या आइस हो, दोनों ही संसार के लिए वेरी हार्मफुल है। So guys, watch this video till end. बच्चों, आइए इसके टेक्स्ट को पढ़ें। Some say the world will end in fire, some say in ice. From what I have tasted of desire, I hold with those who favour fire. बड़ी अच्छी लाइन माय डियर स्टूडेंट्स। कवि कहता है सम से, कवि के अनुसार कुछ लोगों का कहना है, कुछ लोग कहते हैं कि द वर्ल्ड विल एंड, कि ये, ये संसार एंड होगा तो फायर में होगा। फायर मीन्स बच्चों डिज़ायर, पैशन, क्योंकि बच्चों किसी चीज़ का अति संसार का अंत करा देती है। तो कुछ लोगों के अनुसार संसार का अंत फायर यानी पैशन, इच्छाओं से होगा, क्योंकि इच्छाएं, डिजायर्स आर अनलिमिटेड। बच्चों इच्छाएं अनलिमिटेड हैं, and we should control them, और हमें अपनी इच्छाओं को कंट्रोल करना चाहिए। तो बच्चों सम से इन आइस, और कुछ लोगों का कहना है कि ये संसार का अंत आइस से होगा, अर्थात दुनिया जो है नफ़रत की वजह से ख़त्म हो जाएगी। आइस मीन्स बच्चों हेट्रेड्स, नफ़रत। From what I have tested, किंतु कवि कहता है कि जो मैंने टेस्टेड किया है, whatever I have experienced in my life, tested means बच्चों एक्सपीरियंस, जो मेरा अनुभव है, जो मैंने महसूस किया है, डिज़ायर, कि डिज़ायर से ही संसार का अंत होगा, अर्थात passion. I hold with those who favour fire, अतः मैं उन लोगों से सहमत हूँ, उन लोगों के फेवर में हूँ जो फायर से सहमत हैं, अर्थात कि संसार का खात्मा फायर से होगा। I am also agree with those who favour fire. See next line, but if it had to perish twice, I think I know enough of hate to say that for destruction ice is also great and would suffice. बच्चों सफाइस पढ़ेंगे जिसकी हिंदी पर्याप्त होना। फिर कभी बच्चों कहता है कि अगर संसार को ट्वाइस पेरिस हो, पेरिस मीन्स डाई एंड, यदि संसार का खात्मा दो बार होना हो तो I think कवि कहता मैं सोचता हूँ, I know मुझे पता है, मैं जानता हूँ कि हेट भी एनफ होगा, हेट ही एनफ होगा to say that for destruction, और इस डिस्ट्रक्शन के लिए दोबारा संसार को ख़त्म होने के लिए, डिस्ट्रक्शन होने के लिए, विनाश होने के लिए क्या होगा, आइस इज आल्सो ग्रेट, अर्थात बच्चों आइस भी बहुत बड़ी बात है इसके लिए। आइस मीन्स बच्चों हेटरेट्स, नफरत, जेलसी, अर्थात ice is also great. If the world will come to an end second time, the poet says that ice will be a great thing for this and would suffice. Suffice means बच्चों टू सफिशिएंट, एनफ, अर्थात if the world will come to an end second time तो it will end due to ice. Ice means बच्चों hatreds. So guys I hope आपको ये पोएम समझ में आई होगी। So please I would like to say all of you, if you like my videos please like the video, share my videos and subscribe R.K English Classes to get more videos. तो बच्चों आई होप कविता समझ में आई होगी। यहाँ जो कवि बताता है कि अगर संसार को दो बार खात्मा होना है तो मुझे लगता है इसके लिए आइस अर्थात ईर्ष्या, नफरत भी पर्याप्त होगा जो संसार के खात्मे की तरफ ले जाएगी। इसी के साथ बच्चों this video comes to an end. Thanks for watching the video.